नमस्कार किसान भाइयों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पे एक नया ऑप्शन जोड़ा गया था ई केवाईसी का। अब देखिए दोस्तों, कई लोगों के मन में एक सवाल था कि सभी को एक बार ई केवाईसी करवाना अनिवार्य है क्या? तो जी हाँ दोस्तों, सभी किसानों को ई केवाईसी करवाना अनिवार्य है जिनका ऑथेंटिकेशन नहीं हुआ है। अब ई केवाईसी कैसे की जाएगी, क्योंकि काफ़ी लोग अपनी ई केवाईसी कर रहे थे तो उनको रिकॉर्ड नॉट फाउंड जो है शो हो रहा था। अब रिकॉर्ड नॉट फाउंड यदि शो हो रहा है तो आपको कैसे ई केवाईसी कर सकते हैं, आज हम आपको पूरा तरीका बताने वाले हैं। आप अपने मोबाइल से ही प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत ई केवाईसी कर सकते हैं, यानी कि आधार ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आप देख सकते हैं ये आज की बड़ी न्यूज निकल के आ रही है। पहले इसके बारे में जानते हैं, फिर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट पूरा डिटेल के साथ बताऊंगा कि किस प्रकार से आप ई केवाईसी कर सकते हैं। PM KISAAN सम्मान निधि योजना के अंतर्गत 12 करोड़ से अधिक किसानों के लिए बड़ी खबर है, ई केवाईसी पूरी किए बिना नहीं आएगी दसवीं किस्त। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं यदि आपकी ई केवाईसी पूरी नहीं होती है तो जो है आपको दसवीं किस्त का पैसा नहीं मिलेगा। दसवीं किस्त का मतलब यानी कि 2021 में जो दिसंबर महीने में जो आपको पैसा दिया जाएगा वो आपको नहीं मिल पाएगा। यदि दिसंबर महीने का पैसा आपको नहीं मिलेगा, जी हाँ 2021 की तीसरी किस्त आपको नहीं मिल पाएगी। पूरा तरीका हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं, आप देख सकते हैं। PM KISAAN सम्मान निधि योजना की दसवीं किस्त का इंतजार कर रहे बारह करोड़ से अधिक किसान लाभार्थियों के लिए बड़ी खबर है। PM KISAAN सम्मान निधि योजना 2021 में मोदी सरकार ने बड़ा बदलाव किया है। आप देख सकते हैं मोदी सरकार की ओर से एक बड़ा बदलाव, 15 दिसंबर तक जारी होने वाली अगली किस्त का पैसा आपको तभी मिलेगा जब ई केवाईसी पूरी कर लेंगे, इसके बिना किस्त लटक सकती है। सरकार ने इस योजना में यह अनिवार्य कर दिया है। आप देख सकते हैं सरकार ने इसको इस योजना के अंतर्गत ई केवाईसी को अनिवार्य कर दिया है। अब आपको हम पूरा डिटेल के साथ बताते हैं कि कैसे आप जो है ई केवाईसी करवा सकते हैं। ई केवाईसी के लिए आप register mobile number register number से आप अनिवार्य है ओटीपी प्रमाणीकरण करना होगा या केवाईसी विकल्प पर चुन करके आपको मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर आदि की मदद से आप इसको पूरा कर सकते हैं। तो सबसे पहले लेके चलता हूं मैं आपको प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल पोर्टल पे। तो देखिए हम यहाँ पे सीधे चलते हैं ऑफिशियली पोर्टल पे। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल पोर्टल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर P M Kisan dot G O V dot in ये टाइप करेंगे तो आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए दोस्तों, अधिक से अधिक लोगों तक वीडियो को शेयर कीजिए। आपसे दिल से रिक्वेस्ट है दोस्तों, अधिक से अधिक, क्योंकि नया अपडेट है, बहुत सारे किसान भाइयों को इसके बारे में पता नहीं है, तो आप व्हाट्सएप, फेसबुक सभी जगह पर वीडियो को लिंक को शेयर कीजिए जिससे सभी लोग इसका फायदा उठा सकें। क्योंकि दोस्तों काफी किसान जो हैं अभी तक प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ नहीं ले पाए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं।
आठवीं किस्त ग्यारह करोड़ ग्यारह लाख के आसपास किसानों को पहुँची है, नौवीं किस्त ग्यारह करोड़ सात लाख किसानों को। अब देखिए बहुत लगभग यहाँ पे आपको थोड़ा दिख रहा होगा तो आंकड़े बहुत कम है, मतलब गैप थोड़ा कम है, लेकिन बहुत सारे किसानों तक जो है अभी तक PM KISAAN सम्मान निधि योजना का लाभ प्रॉपर रूप से नहीं पहुँच पा रहा है। अब देख सकते हैं यहाँ पे एक जो है लिंक, एक लिंक यहाँ पे शो कर रहा है, आप देख रहे होंगे, इसके बारे में आप देख सकते हैं कि ये क्या है। तो आपको यहाँ पे पूरा स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ दोस्तों, थोड़ा सा धैर्य रखिए, वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन मैं आपको पूरी सही और सटीक जानकारी आप तक पहुंचाऊंगा और सही जानकारी दूंगा। तो आप थोड़ा सा वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो देखिए। आप देख सकते हैं e K Y C mandatory of PM Kisan registered farmer, मतलब पीएम किसान सम्मान निधि योजना के लिए अनिवार्य है e K Y C. Please click here to e K Y C option, farmer corner, Aadhaar Aadhaar based OTP, मतलब ई के वाई सी सभी के लिए अनिवार्य है। आधार ओटीपी से कर सकते हैं। ऑथेंटिकेशन एवं biometric authentication, contact near CSC centre, मतलब आप आधार ऑथेंटिकेशन करवाना यानी कि ई के वाई सी करवाना सभी के लिए अनिवार्य है। ये आप सीएससी सेंटर पर जाकर करवा सकते हैं या फिर आप अपने आधार नंबर पर ओटीपी मंगवा पर आप मोबाइल नंबर या लैपटॉप, मोबाइल से या लैपटॉप से या डेस्कटॉप पीसी किसी से भी आप कर सकते हैं। तो देखिए इसके लिए आपको कहा गया है कि ई के वाई सी का नया ऑप्शन जोड़ा गया है, ये सभी के लिए अनिवार्य है। जिन किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का पैसा नहीं मिल रहा है तो आप जरूर अपना ई के वाई सी कीजिए, मतलब आधार ऑथेंटिकेशन नहीं हुआ है तो इसको क्लिक कीजिए। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शन खुल के आएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ई के वाई सी के लिए आधार ई के वाई सी, आप देख सकते हैं आधार ई के वाई सी का ऑप्शन खुल के आ रहा है। यहाँ पे आपको देख रहा होगा, यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर फिल कर देना है और यहाँ पे कैप्चर कोड फिल कर देना है। जो कैप्चर कोड यहाँ पे दिया गया है इसको यहाँ पे फिल कर देना है। तो ये सारी डिटेल फिल करने के बाद में देखिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, तो ये सारी डिटेल फिल कर ली है दोस्तों मैंने। यहाँ पे ये जो है हमने आज हाइड कर दिया है आधार नंबर, तो आप देख सकते हैं सिक्योरिटी पर्पज की वजह से। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर कीजिए और अधिक से अधिक लोगों तक वीडियो को शेयर कीजिए, जिससे अधिक से अधिक लोग इसका फायदा उठा सकें। अब जैसे ही आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, जैसे हम यहाँ पे सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार के ऑप्शन खुल के आएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर फिल कर देना है, जो भी आपका मोबाइल नंबर है, और फिर उसके बाद में आपको ओटीपी, जो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया है उस ओटीपी को आपको फिल कर देना है। मोबाइल नंबर डालते ही आपको ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा। ओटीपी फिल करने के बाद में आप देख सकते हैं, जैसे ही आप ओटीपी फिल करेंगे यहाँ पे सबमिट फॉर ऑथेंटिकेट, यहाँ पे देख सकते हैं सबमिट फॉर ऑथेंटिकेशन, तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे सबमिट फॉर ऑथेंटिकेशन पर, तो यहाँ पे आपकी ई के वाई सी पूरी हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पष्ट रूप से e K Y C is successfully submitted, यहाँ पे देख सकते हैं ई के वाई सी आपकी सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है, मतलब आपकी ई के वाई सी हो चुकी है। ये ई के वाई सी करने का पूरा प्रोसेस आप मोबाइल से कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। आपके मन में कोई सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर कीजिए दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि अधिक से अधिक लोग इसका फायदा उठा सकें, अधिक से अधिक लोगों तक प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की जो नई ऑप्शन जोड़ा गया है ई के वाई सी, इसके बारे में जानकारी किसानों को मिल सके, तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट के साथ फिर मिलेंगे दोस्तों नई जानकारी नई वीडियो में। जब तक के लिए नमस्कार।